विद लाइसेंस हम तलवार दे रहे हैं। बारह सौ पचास रुपये की है। जितने भी सनातनी हिंदू हैं, सभी को अपने घर में ये तलवार रखनी है।
The Live TV, सच सबसे आगे।
नमस्कार, the live TV आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूँ आदित्य कुमार। क्या देश को युद्ध का मैदान बनाया जाएगा? क्या हिंदुओं के हाथों में तलवार थमा के एक विध्वंस फैलाया जाएगा? देश में नफरत को बढ़ावा दिया जाएगा? यह हम सवाल इसलिए पूछ रहे हैं क्योंकि अपने आप को संत महात्मा कहने वाले एक शख्स वीडियो बनाकर यह दावा कर रहे हैं कि उनके पास एक तलवार है, मजबूत तलवार है, ट्रेन की पटरियों से बनी हुई वो मजबूत तलवार है, लोहे का उसमें हैंडल लगा हुआ है, बारह सौ पचास रुपए ये कीमत है और गृह मंत्रालय द्वारा प्रमाणित है, बाकायदे लाइसेंस के साथ आपको दिया जाएगा। आप बुकिंग करिए, पांच से कम बुकिंग नहीं करनी है, आपके घर तक वो तलवार पहुंचाई जाएगी, सभी हिंदू भाइयों को वो तलवार दी जाएगी। यानी हिंदू भाइयों को तलवार देकर क्या करवाना चाह रहे हैं संत महात्मा साहब? और ये बता रहे हैं गृह मंत्रालय और बाकायदे पीएमओ में भी सब इसका कागज पत्तर भेज दिया गया है, मतलब बाकायदे आपको लाइसेंस मिलेगा, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। बारह सौ पचास रुपए एक तलवार के लिए खर्च करने, यानी अगर आप पांच तलवार लेंगे तो लगभग लगभग आपको छह हजार के आसपास रुपए चुकाने होंगे। और इतना चुकाकर आप तलवार मंगाइए, निश्चिंत हो जाइए, सारा काम पंडित जी देख लेंगे, लाइसेंस भी हो जाएगा, चाहे जैसे मन करे चलाइए, लेकिन ये केवल हिंदुओं को ही दिया जाएगा। इस तरीके की भ्रामक चीजें फैलाकर देश में नफरत फैलाने वाले लोग पैदा हो रहे हैं। हम ज्यादा देर न करते हुए पहले उनका एक मिनट छत्तीस सेकंड का यह वीडियो है। आग्रह यही है कि आप पूरा वीडियो जरा उनका सुनेंगे तो उनके अंदर से जो नफरती भाषा निकल रही है और एक पैसे कमाने का जो लालच दिख रहा है वो भी साफ तौर पर नजर आता है कि पांच से कम बुक ही नहीं कराना है और एक तलवार की कीमत है बारह सौ पचास रुपया। तो आप समझ लीजिए, पैसा कमाने का एक नया धंधा, नफरत फैलाने का एक नया धंधा इस्तेमाल किया गया। वीडियो देख लीजिए।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ संत युवराज, प्रमुख हिंदू सेना, और आपको ज्ञात है पूरे देश में ये हमारी माँ भगवती का प्रसाद तलवार बट रही है। ये तलवार रेलवे लाइन की बनी हुई है और इसकी 30 साल की गारंटी हमारी तरफ से है। विद लाइसेंस हम तलवार दे रहे हैं। बारह सौ पचास रुपये की है। आपका बुकिंग का पहले हम पैसा रखते थे, अब बुकिंग जीरो बैलेंस पर है। एनसीआर के अंतर्गत में कोई भी बुकिंग का पैसा पहले नहीं लिया जाएगा, केवल आप अपना पता लिखा दें, कम से कम पाँच तलवार बुकिंग कराएँ, ये तलवार आपके घर पहुँच जाएगी। ये सवा तीन फुट की है और लगभग सवा किलो वजन से ऊपर की है। मजबूत तलवार है, लोहे का हत्था है और ये रेलवे लाइन की बनी हुई है। जितने भी सनातनी हिंदू हैं, सभी को अपने घर में ये तलवार रखनी है।
मेरा नंबर है nine nine two seven four zero four six zero six, निन्यानवे सत्ताईस चार सौ चार छः सौ छः। इस पर आप जो कि तत्काल बुकिंग करें और भारत के किसी भी हिस्से में बुकिंग करने के लिए आपको लगभग 10 परसेंट जमा करना अनिवार्य होता है, जिससे कि आपके घर पर डाक पहुँच सके। धन्यवाद। गृह मंत्रालय और पीएम हाउस में इसकी सूचना दे दी गई है। आपको लाइसेंस जायज़ मिलेगा और जो महिला रक्षा यंत्र, वो एक विशेष कटारी है, वो पाँच सौ रुपये की मिलती है, वो आप यदि लेना चाहते हो तो उसे आप।
तो आप बताइए जरा, इससे क्या हासिल हो जाएगा, क्या मिल जाएगा? कुछ नहीं मालूम है, बस सबको रक्षा करनी है। ऐसा लग रहा है कि युद्ध का मैदान भारत को बनाना है। कहां की नफरत फैल रही है, कहां हिंदू खतरे में है? दरअसल हिंदू खतरे में है शब्द का इस्तेमाल राजनीतिक पार्टियों और धर्म के ठेकेदारों ने शुरू किया है और उसके एवज में वो लोगों को भ्रमित करने का काम करते हैं, लोगों को सही दृष्टि, सही राह नहीं दिखा रहे हैं। ये नहीं कि गुलाब के फूल लोगों को दें कि लोग प्रेम बरसाएं, नहीं, लोगों के हाथों में तलवारें थमानी है और फिर वही तलवारें लेकर वो सड़कों पर उतरेंगे और खून खराबा होगा। आपने देखा है कि किस तरीके से कई सारी तस्वीरों में दिखाई देता है, वीडियोस में दिखाई देता है कि छोटे-छोटे बच्चे जो 18 से 19 साल के हैं, जिनको अपना भविष्य बनाने के लिए हाथ में कागज और कलम होनी चाहिए, उनके हाथों में तलवारें थमा दी गई हैं। वो सड़कों पर उतरकर इधर उधर तलवारें नचाते घुमाते फिरते हैं और मुसलमानों के मस्जिदों के सामने जाकर उत्पात करते हैं। तो इससे नफरत बढ़ेगी या प्रेम बढ़ेगा? इससे सौहार्द बढ़ेगा या फिर जो है नफरत बढ़ेगी? ये अपने आप में आप समझ सकते हैं, इस बात का आकलन कर सकते हैं। तो जो संत महात्मा जी हैं, जो सफेद चोला ओढ़े हुए हैं, शायद इनको सफेद चोले का मतलब भी नहीं पता है। सफेद रंग शांति का प्रतीक होता है, लेकिन ये अशांति फैलाने की बात कर रहे हैं साहब। तलवार ले ली इतनी लंबी और बाकायदे उसका डिस्क्रिप्शन भी दे रहे हैं कि रेल की पटरी से बनी हुई है, जिसमें धार होता है तलवार का, उसको बता रेल की पटरी से बनी हुई है और पीछे हैंडल लगा हुआ है लोहे का, उसको आप इस्तेमाल करिए, रखिए अपने घर में, हिंदू भाई रक्षा करिए। तो आप बताइए, जहां हिंदू बहुसंख्यक हो वहां पर हिंदू खतरे में कैसे हो सकता है? यह अपने आप में बड़ा सवाल है जो कई बार पूछा जा चुका है, लेकिन इस बात का जवाब ऐसे अनपढ़ लोगों के पास नहीं होता है। दरअसल इनको ज्ञान नहीं है, या ज्ञान है तो कुपढ़ वाला ज्ञान है, मतलब इन्होंने गलत पढ़ा है चीजों को और गलत पढ़ के ये व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी का ज्ञान लेकर सामने आ जाते हैं और देश में प्रसारित करते हैं, प्रचारित करते हैं, नफरत फैलाने का काम करते हैं। इस वीडियो को ट्वीट करते हुए डॉक्टर अमना खान ने लिखा है, अम्मर खान है, लिखा उन्होंने कि तुम्हारे सबके घरों में तलवार होनी चाहिए, तलवार का लाइसेंस बन रहा है, तलवार के साथ सबके घर पहुंच जाएगा लाइसेंस भी। बारह सौ पचास रुपए की यह तलवार है, जब घर पहुंच जाए तब पैसे देना खोलकर चेक करके। गृह मंत्रालय से इसकी अनुमति प्राप्त है, केवल हिंदुओं के लिए। इसे सुनो और समझो। ये सीधे तौर पर लिखकर ये बताने की बात कही गई, इसे सुनो और समझो किस तरीके के नफरत फैलाने की बात ये नफरती चिंटू कर रहा है।
इसका उद्देश्य और कुछ नहीं है, सिर्फ और सिर्फ नफरत फैलाना है। लोग लिख रहे हैं, सलीम खान ने भी इस पर जो है ट्वीट किया, लिखा है ये तलवार रखने की बात कर रहा है, इसकी क्रोनोलॉजी क्या हो सकती है, यानी इसका मकसद क्या हो सकता है, समझे क्या? ये तथाकथित साधु अप्रत्यक्ष रूप से किसी गृह युद्ध का इशारा दे रहा है, मतलब ये अप्रत्यक्ष रूप से कह रहा है और एक गृह युद्ध का मतलब एक युद्ध का इशारा कर रहा है कि युद्ध होने वाला है देश में बहुत बड़ा, इसे तलवार लेकर सब लोग तैयार रहो। युद्ध किससे होना है? यानी अगर केवल हिंदुओं को तलवार दी जा रही तो क्या मुसलमानों से होना है, ईसाइयों से होना है, सिखों से होना है, अन्य जात के लोगों से होना है, अन्य धर्मों के लोगों के साथ होना है? ये क्यों ऐसा किया जा रहा है, इसकी क्या जरूरत आन पड़ी, इसके बारे में कोई नहीं बता रहा है। महफूज अंसारी, उन्होंने भी इस पर रिएक्शन दिया, लिखा है कि दुनिया के बाजार में बिकता है सारा सामान, दुनिया के बाजार में बिकता है सारा सामान, कोई बेचे बांसुरी कोई तीर कमान। कोई बांसुरी बेचता है, बांसुरी प्रेम का प्रतीक है, संगीत है, जोड़ने का काम करती है, तो कोई तीर कमान भी बेचता है। तो ये तीर कमान बेचने वाले लोग हैं जो इस तरीके की बातें कर रहे हैं, इस तरीके की चीजें बता रहे हैं। मनोज रंगा ने भी इनको ट्वीट किया है, इनके रिएक्शन दिया है कि भाई ये तुम कह रहे हो कि लाइसेंस मिल जाएगा, मंत्रालय में सबकी चीजें हो गई, सब कुछ हो जाएगा, तो वो बेचारा लिख रहा है, वो पीड़ित है हमको लगता है बेरोजगारी से, लिख रहा है रोजगार देने के लिए कोई लाइसेंस बन रहा हो तो बताना, मुझे भी लेना है। मतलब रोजगार के कहीं अवसर उपलब्ध हो रहे हो तो बताना, हम भी आ जाएंगे वो लाइसेंस लेने, अभी तो इसकी फिलहाल कोई जरूरत नहीं है। इरफान सैयद ने भी लिखा है कि तब तो हमने गलती कर ली, चाइना की तलवार खरीद ली, महंगी पड़ गई, किसी दोस्त को बोलकर उससे मंगवा लेते, यानी साफ तौर पर लोग कटाक्ष करें, किसी और को बोलकर उससे मंगवा लेते तलवार, गलती हो गई, हमने चाइनीज तलवार खरीद ली है। मोहम्मद तिकायत अली है, उन्होंने भी इस पर लिखा कि मौत का सौदागर जिंदगी बांट नहीं सकता है। जो मौत का सौदागर होता है वो जिंदगी नहीं बांट सकता है। नफरत की दुकान पर मोहब्बत बिक नहीं सकती। दूसरों को आग में झोंकने वाले कभी शांति में रह नहीं सकते। जो दूसरों को आग में झोंकने का काम करें वो कभी शांतिपूर्वक नहीं रह सकते हैं, वो सिर्फ और सिर्फ नफरत ही फैलाएंगे और नफरत की ही बात करेंगे। हमारा वतन नाम की ट्विटर यूजर, उन्होंने लिखा कि देश की नाजायज औलाद ऐसे गंदे काम करेंगे। ये बात लिखी है, लोगों द्वारा लिखी जा रही है। ये देश को बर्बाद करके ही मानेंगे। मतलब इनके अंदर ज्ञान विवेक की दृष्टि भाषा नहीं है, ये सिर्फ देश को बर्बाद करने की ओर आगे जा रहे हैं। प्रवीण अहीर ने भी लिखा कि कभी ये इंसान देश में शांति के लिए भाषण दिया करता था, भाईचारे को बनाए रखने की बातें किया करता था, आज सनातनियों को तलवार रखने के लिए काम कर रहा है। अच्छे दिखने वाले ऐसे इंसानों में से भी घूम फिर के सनातनी भगत उजागर हो ही जाती है। ये लोग देश के लोगों को भ्रमित कर रहे हैं। ये सीधे तौर पर लिखा जा रहा है कि ये लोग हैं जो देश के लोगों को भ्रमित कर रहे हैं, उनके अंदर प्रेम नहीं बल्कि तलवार की भावना उत्पन्न कर रहे हैं। राजकमल यादव ने लिखा कि औकात से बाहर की बात है साहब, जिन हाथों में बंसी यानी कि बांसुरी जो प्रेम और मधुरता का प्रतीक है वो होनी चाहिए, और वहां तलवार पकड़ाया जा रहा है। हम कहां से कहां आ गए हैं यूं ही साथ चलते चलते।
आप समझिए कि देश को किस तरीके से नफरत की आग में झोंकने की कोशिश ऐसे बाबाओं द्वारा की जा रही है। The Live TV को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब जरूर करिए, बेल आइकन दबाइए ताकि सच खबर आप तक पहुंचती रहे। नमस्कार।
The Live TV, सच सबसे आगे।